आज से संसत बजट सत्र शुरू हो रहा है बजट सत्र के पहले दिन प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी ने सदन पहुच कर अपना संभोधन दिया इस दूरान प्रधान मोदी ने बजट को लेकर तो जानकारी दी ही साथ ही विपक्ष से आग्रा किया कि वे दल की लडाई को सम्बोधित क्या। इसदर आन प्यममोदी ने कहा कि आत्यस्वसा उनंर का पहला सोंवार है। इस पावण दिन पर एक महत्पूर सत्र शुरू हो रहा है। आज पूरे देश की नजर इस पर है या एक सकरात्मक्सत्र होना चाहिए आगे प्यम मोदी ने कहा कि ये गर्व का विश्य है कि साट साल के बाद कोई सरकार तीसरी बार वापस आए और तीसरी पारी का पहला बजट रखने का सौभाग प्राप्त हो या भारत के लोकतंत्र की गरिमा मैं घटना की रोप में देश इसे देख रहा है इस दुरान प्यम मोदी ने विपक्ष से आगरा करते हैं कहा कि आज मैं विपक्षी सांसदों से भी अपील करना चाहता हूं कि पिछली जनवरी से हम लोगों के पास जितना सामर्थ था उसके साथ जितनी लड़ाई लड़नी थी लड़ जो बात जंता को बतानी थी बता दिए लेकिन अब वा समय समाफ हो गया है देशवासियों ने अपना फैसला दे दिया है अब चुने हुए सांसदों का करतव देश की लोगों के लिए हैं अब सभी सांसदों की यह जिम्यदारी के वें डल से उपर पर एक महत्वपूर्ण सत्र का प्रारंब हो रहा है और सावन के इस पहले सोंबार को मैं देश वासियों को बहुत बहुत शुप कामनाई देता हूँ आज संसत का मनसुन सत्र का भी आरंब हो रहा है देश बहुत बारिकी से देख रहा है कि संसत का यह सत्र सकारात्मक हो सुरुजनात्मक हो और देश वासियों के सपनों को सिद्ध करने के लिए एक मजबूत नीव रखने वाला हो साथियों भारत के लोक तंत्र की जो गवरव यात्रा है उसमें ये एक महत्मपूर पड़ाव के रूप में मैं देख रहा हूँ व्यक्तिगत रूप से मुझे भी हमारे सभी साथियों को भी ये अत्यंत गर्व का विशह है कि करिब साथ साल के बाद कोई सरकार तीसरी बार वापस आएं और तीसरी पारी का पहला बजेट रखने का सवभाग्य प्राप्त हो ये भारत के लोकतंत्र की गवरव यात्रा की अत्यंत गर्वमा पुर्ण घटना के रुप में देश इसे देख रहा हूँ कि ये बजेट सत्रह है मैं देश वास्यों को जो गारंटी देता रहा हूँ क्रमा शहरुप से उन गारंटीयों को जमीन पर उतारना इस लक्ष को लेकर के हम आगे बढ़ रहे हैं ये बजेट अमरित काल का एक महत्वपूंग बजेट है हमें पांच साल का जो आउसर मिला है आज का बजेट हमारे उन पांच साल के कारे की दिशा भी ताय करेगा और ये बजेट ट्वेंटी फोर्टी सेवन जब आजादी के सो साल होंगे तब बिशित भारत का जो हमारा सपना है उस सपने को पूरा करने की मजबूत नीव वाला बजेट लेकर के हम कल देश के सामने आएंगे हर देश वासी के लिए एक गर्व की बात है कि भारत बड़ी एकोनमी वाले देशों में सबसे तेज गती से आगे बढ़ने वाला देश हैं गत तीन वर्षों में लगातार आठ प्रतिशद ग्रोथ के साथ एट परसेंट ग्रोथ के साथ हम आगे बढ़ रहे हैं हम ग्रोव कर रहे हैं आज भारत में पॉजिटिव आउटलूक इन्वेस्टमेंट और पर्फॉर्मंस एक प्रकार से अपर्चुनिटीज की पीक पर है यह अपने आप में भारत की विकास यात्रा का एक एहम पड़ाव है साथियों मैं देश के सभी साउसदों से किसी भी दल के क्यों नहों मैं आज आगरह पुर्व कहना चाहता हूँ कि हम गत जनवरी से ले करके हम लोगों के पास जितना सामर्थ था उर्थ सामर्थ को ले करके जितनी लड़ाई लड़नी थी लड़नी जनता को जो बात बतानी थी बता दी किसी ने राह दिखाने का प्रयास्त किया किसी ने गुरुमरा करने का प्रयास्त किया लेकिन अब वो दोर समाप्त हुआ देश वाचियों अपना नेने दे दिया अब चुने हुए सभी साउसदों का करतव्य है सभी राजनितिक दालों की विशे जिम्मेबारी है कि हमने दल के लिए जितनी लड़ाई लड़नी थी लड़नी अब आने वाले पांच वर्ष के लिए हमें देश के लिए लड़ना है देश के लिए जूजना है एक और नेक बन करके जूजना है मैं सभी राजनितिक दलों से भी कहूंगा आईए हम आने वाले चार साड़े चार साल दल से उपर उट करके सिर्फ और सिर्फ देश को समर्पित हो करके संसत के इस गरिमापूर्ण मंज का हम उप्योग करें जन्वरी ट्वेंटी नाइन जब चुनाव का वर्ष होगा आप उसके बाद जाएए मैदान में सदन के अभी उप्योग करना है कर लीजिए उच्छे महिने जो खेल खेलने केल लीजिए लेकिन तब तक सिर्फ और सिर्फ देश देश के गरीब देश के किसान देश के युवा देश की महिलाए उनके सामर्थ के लिए उनको एमपावर करने के लिए जन भागी दारी का एक जन अंदोल उनको खड़ा कर करके 2047 के सपने को पूरा करने के लिए हम पूरी ताकत लगाए मुझे आज बहुत दूख के साथ कहना है कि 2014 के बाद कोई साउसद पांच साल के लिए आए कुछ साउसदों को दस साल के लिए मौका मिला लेकिन बहुत से साउसद ऐसे थे जिन को अपने खेत्र की बात करने का आउसर नहीं मिला क्योंकि कुछ दलों की नकारात्मक राजनीती ने देश के साउसद के महत्वपुर्ण समय को एक प्रकार से अपनी राजनीती विफलताओं को ढाकने के लिए दुरुप्योग किया है मैं सभी दलों से आग्रहपुर्वक कहता हूँ कि कम से कम जो पहली बार सदन में आए है ऐसे बहुत बड़ी संख्या में मारे मानने साउसद है और सभी दल में है उनको आउसर दीजिए चर्चा में उनके विचारों को प्रगण करने का मोका दीजिए ज्यादा से ज्यादा लोगों को आग्या आने का आउसर दीजिए और आपने देखा होगा कि पार्लामेंट के नए संसब गठन होने के बाद जो पहला संत्र था 140 करोड देशवाचियों ने बहुमत के साथ जिस सरकार को सेवा करने का हुकम किया है देशवाचियों ने उसकी आवाज को कुछलने का अलोगत्रिक प्रयास हुआ जाई गंटे तक देश के प्रधान मंत्री का गला गोंटने का उनकी आवाज को रोकने का उनकी आवाज को दबाने का लोगतांत्री प्रमपरों में कोई स्थान नहीं हो सकता है और इसका कोई पस्षयताब तक नहीं है दिल में दर्ज तक नहीं है मैं आज आगरपुर्वक कहना चाहता हूँ देश वाचियों ने हमें यहाँ देश के लिए भेजा है दल के लिए नहीं भेजा है यह सदन दल के लिए नहीं यह सदन देश के लिए है यह सदन संसदों तक किस सीमा तक नहीं है 140 करोड देश स्वास्यों की एक विराज सीमात करके ये लिए है मुझे मैं अभी स्वास करता हूँ कि हमारे सभी मानिय साउसत पूरी तैयारी के साथ चर्चा को समर्द्द करेंगे कितने ही विरुद्व विचार होंगे विरुद्व विचार बुरे नहीं होते हैं नकारात्पक विचार बुरे होते हैं जहां सोचने की सिमाई समाप्त हो जाती है देश को नकारात्पक तागी जरूत नहीं है देश को एक विचार धारा प्रगति की विचार धारा विकास की विचार धारा देश को नई उच्छाईयों पर ले जाने वाली विचारदारा से हमें आगे बढ़ाना होगा मैं पूरा याशा करता हूँ कि हम लोग तंत्र के इस मंदिर का भारत के इस सामान्य मानवी के आशा आकांख्षाओं को पूर्ण करने के लिए शकारात्म गुरुप से उप्योग करेंगे ब्यूरो रिपोर्ट इंडिया पॉब्लिक खबर फ्लाल के लिए इस खबर में बस इतना ही देश और दिन्या की ऐसी तमाम बड़ी खबरों के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बने रहे इंडिया पॉब्लिक खबर के साथ करेंगे